नमस्ते बच्चों, अपने सिलेबस का फ़र्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं, व्यवसाय का विकास तथा आधार evolution and fundamentals of business सबसे पहले देखते हैं इसमें क्या क्या हमें कंप्लीट करना है। तो देखते हैं सिलेबस में क्या क्या कंटेंट है चैप्टर वन में। भारत में व्यापार तथा वाणिज्य का इतिहास, उसके बाद में देशी या घरेलू बैंकिंग प्रणाली उस समय क्या थी, फिर मध्यस्थों का विकास, क्या थे मध्यस्थ, कौन थे, किस तरीके से उनका विकास हुआ, फिर यातायात के साधन, उस समय की व्यापारिक समितियाँ, उस समय के मुख्य व्यापारिक केंद्र, मुख्य आयात निर्यात, विश्व अर्थव्यवस्था में भारत का स्थान और फिर उसके बाद में इतना जो सिलेबस है ये दो साल से हमारे इस चैप्टर में, चैप्टर वन में इंक्लूड किया गया है। उससे पहले हमारा जो फ़र्स्ट चैप्टर है वो यहाँ से शुरू हुआ करता था कि व्यवसाय का क्या अर्थ होता है, क्या इसकी विशेषताएँ हैं, व्यवसाय, पेशा और रोज़गार, इन तीनों का क्या अर्थ है और क्या इनमें कंपैरेटिव इवैल्यूएशन है। तो हम अपने चैप्टर की शुरुआत यहाँ से करेंगे क्योंकि अब हमारे सिलेबस में यहाँ से है चैप्टर वन और क्या क्या इंक्लूड करेंगे हम इसमें। व्यवसाय के उद्देश्य, व्यवसायिक गतिविधियों का वर्गीकरण, हम उन्हें उद्योग और वाणिज्य में क्लासीफाई करते हैं, फिर उद्योगों के प्रकार, फिर वाणिज्य वाणिज्य में क्या क्या आता है, व्यापार और व्यापार की सहायक क्रियाएँ, और लास्ट टॉपिक चैप्टर वन का व्यावसायिक जोखिम, उसकी प्रकृति और उसके कारण। तो एक एक टॉपिक को लेकर शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला टॉपिक है व्यापार और वाणिज्य का इतिहास। What is the history of business and commerce in India. तो देखिए, किसी भी देश की अगर हम बात करते हैं तो उस देश का वाणिज्यिक विकास यानी कि कमर्शियल डेवलपमेंट जो होता है वो उसके प्राकृतिक परिवेश पर निर्भर करता है। प्राकृतिक परिवेश का मतलब क्या होता है? अगर हम रेगिस्तान की बात कर रहे हैं, यूएई की बात कर रहे हैं, अरब कंट्रीज़ की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर किस तरह की प्राकृतिक संपदा है उसके आधार पर वो किन चीज़ों का निर्माण कर सकते हैं। अगर कहीं पर बहुत ज़्यादा हरियाली है तो वहाँ पर क्या चीज़ें ज़्यादा पाई जाएंगी। अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पर समुद्र ज़्यादा है तो वहाँ पर किस तरह की चीज़ें पाई जाएंगी। वो व्यापार और वाणिज्य उन्हीं बातों पर निर्भर करता है। हमने क्या कहा, अगर वो रेगिस्तानी इलाका है तो तेल का व्यापार हो सकता है। अगर वो हरियाली क्षेत्र है जहाँ पर ऐसी जगह है जहाँ पर हरियाली बहुत ज़्यादा होती है तो खेती और खेती से जुड़ी हुई चीज़ों का डेवलपमेंट किया जा सकता है। अगर कहीं पर समुद्र ज़्यादा है तो वहाँ पर जलीय व्यापार, जल से रिलेटेड बिजनेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम उस दौर के भारत की बात करें तो भारत में उस समय दो मुख्य व्यापारिक मार्ग थे। एक तो वो जिसे हम सिल्क रूट या रेशमी मार्ग के नाम से जानते थे और दूसरा था जिसे कि मसाला मार्ग के नाम से जाना जाता था। और इन दोनों मार्गों के कारण ही भारत व्यापार में बहुत आगे मांगा माना जाता था उस दौरान। आपने ज़रूर सिल्क रूट और मसाला रूट का नाम सुना होगा। ये चैप्टर में छोटे छोटे ब्रीफ इंट्रोडक्शंस हैं इन सब चीज़ों के बारे में, केवल हमें पासिंग रेफरेंस देनी है, बस हमें सुनना है, समझना है इन चीज़ों को। बहुत छोटे क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक में से। तो ये तो व्यवसाय का इतिहास था उस दौरान। अब बात करते हैं कि उस समय देशी या घरेलू बैंकिंग प्रणाली क्या थी, कैसी थी।
तो आप अगली हेडिंग डाल सकते हैं, स्वदेशी या घरेलू बैंकिंग प्रणाली। अब देखते हैं स्वदेशी या घरेलू बैंकिंग प्रणाली का मतलब क्या है। वैसे तो हमें नाम से ही समझ आ रहा है, घरेलू मतलब कि जो अपने देश के अंदर ही जिस चीज़ का विकास हो रहा है। तो प्राचीन काल में भारत में एक विशिष्ट वर्ग था जो बैंकिंग का कार्य करता था और इन इस विशिष्ट वर्ग को ही हम देशी बैंकरों के नाम से जानते थे। हम इन्हें देशी बैंकर्स या घरेलू बैंकर्स बोलते थे। अब देशी बैंकर क्या होते हैं, हमें ये समझने की ज़रूरत है। परिभाषा नोट कर सकते हैं। देशी बैंकर वे बैंकर, वे व्यक्ति या संगठन होते हैं जो कि लोगों से जमा स्वीकार करते हैं, हुंडियों में व्यवसाय करते हैं और ऋण देने का कार्य करते हैं। यहाँ पर एक वर्ड आया है हुंडियाँ, जो कि आपने आज ही अभी नए दौर में नहीं सुना होगा, लेकिन ये हुंडियाँ क्या होती हैं, इनका क्या अर्थ होता है, इसको हमें समझना बहुत ज़रूरी है। हुंडियों से रिलेटेड एक क्वेश्चन हमारा ज़रूर ऑब्जेक्टिव टाइप में आ जाता है एमसीक्यू में, और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन हमें यहाँ पर ज़रूर मिलेगा। उस दौरान कुछ विशेष जातियाँ भी थी जो कि देशी बैंकरों का काम करती थी, जैसे कि ऐसे कुछ नाम जो हमें उस समय सुनने को मिला करते थे, महाजन, खत्री, क्यास, चेटी, साहूकार, सर्राफ। ये आमतौर पर ये वो व्यापारी वर्ग होता था जो कि बहुत बार देशी बैंकरों के रूप में काम करते थे। देशी बैंकरों का मतलब ऋण लेना, जमा स्वीकार करना, ऋण देना, जमा स्वीकार करना और हुंडियों में व्यापार करना। अब देखते हैं हुंडी क्या होती है। तो आप हेडिंग डाल सकते हैं हुंडी। एक्चुअली देखिए, जैसे आज के समय में हम बिजनेस अपने अकाउंटेंसी में बिल्स ऑफ एक्सचेंज वाला टॉपिक जब हम पढ़ेंगे, विनिमय विपत्र, वाणिज्यिक प्रपत्र, विनिमय विपत्र बोलते हैं, बिल्स ऑफ एक्सचेंज बोलते हैं, जबकि एक व्यापारी दूसरे व्यापारी से पैसा ले सकता है, उसमें लिखित रूप में प्रमाण के रूप में रख सकता है। तो उसी तरीके से उस दौरान भी हुंडी नामक एक दस्तावेज़ हुआ करता था, एक डॉक्यूमेंट होता था जिसका इस्तेमाल पैसे के लेन देन के लिए किया जाता था। क्या होता था हुंडी? ये आजकल प्रचलन में नहीं है, चलन में नहीं है, लेकिन उस दौरान प्राचीन काल में हुंडियों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। तो हुंडी क्या होती है? हुंडी एक ऐसा लिखित प्रपत्र है। कैसा प्रपत्र है ये? एक लिखित प्रपत्र है जो कि महाजन द्वारा, महाजन कौन? वो देशी बैंकर, वो व्यापारी जो कि पैसे में डील करेगा, तो जो महाजन द्वारा ऋण देते समय बनाया जाता था। जैसे ही वो ऋण देता था तो वो इस डॉक्यूमेंट को तैयार करता था जिसे कि हुंडी कहा जाता था। और इस कागज़ में क्या लिखा हुआ होता था? इसमें ऋण की तिथि, राशि या बाकी सारी शर्तों का उल्लेख किया जाता था। तो क्लियर है हुंडी क्या होता है? एक लिखित प्रपत्र किसके द्वारा बनाया जाता है? महाजन के द्वारा। कब बनाया जाता है? ऋण देते समय, जब वो उधार दे रहा है, और उसमें इन सारी चीज़ों का उल्लेख किया जाता है, डिटेल्ड एनालिसिस होता है उसका। अब हुंडी कितने तरह की होती है, हुंडी के प्रकार। बेसिकली हुंडी बेटा दो तरह की होती है। There are two types of hundis. Number one दर्शनी हुंडी और दूसरा मुद्दती हुंडी। दर्शनी, मुद्दती, दर्शन करते ही पेमेंट करनी है, मुद्दत मतलब एक समय के बाद पेमेंट करनी है। तो हुंडी कितने तरह की? दो तरह की। कौन कौन सी? दर्शनी और मुद्दती। इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं।
सबसे पहले दर्शनी हुंडी हेडिंग डाल सकते हैं वीडियो को पॉज करके। ये सारी चीज़ें आपको अपने रजिस्टर में नोट करनी है, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक में अगर आप देखेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा एक्सप्लेनेशन है, इतने ब्रीफ एक्सप्लेनेशन तक पहुँच नहीं पाएँगे, इसलिए इनको छोटे छोटे पॉइंट्स को नोट करते चलिए। दर्शनी हुंडी क्या होती है? ऐसी हुंडी जिसको देखते ही भुगतान करना पड़े, जैसे ही वो हुंडी सामने पेश की गई तो भुगतान करना पड़ रहा है, यानी कि दर्शन करते हमें उसको पेमेंट करना है। दर्शन मतलब देखना। नाउ मुद्दती हुंडी ऐसी हुंडी जिसका भुगतान एक निश्चित अवधि के बाद किया जाता है। जैसे डिसाइड कर लिया कि तीन महीने के बाद में, बीस दिन के बाद में, एक महीने के बाद में इसका भुगतान करना है, यानी कि जब एक टाइम पास हो गया और फिर जिसने पैसे लेने हैं वो उस हुंडी को लेकर आया, तो जिसने भुगतान करना है वो उस उतने अवधि के बाद में, अगर बीस दिन के बाद में लाया है, एक महीने के बाद में लाया है और एक महीने के बाद में पेमेंट होनी है, तो उस एक महीने के बाद में इसका भुगतान कर दिया जाएगा। दर्शनी हुंडी में क्या है, अगर दस दिन के बाद ही वो हुंडी को लेकर चला गया तो जो पेमेंट करने वाला है वो उसको हुंडी को रखना पड़ेगा और भुगतान करना पड़ेगा। तो हुंडी कितने तरह की हुई? दो तरह की। कौन कौन सी? दर्शनी हुंडी और मुद्दती हुंडी। देखते ही भुगतान करना पड़े तो दर्शनी हुंडी, एक मुद्दत के बाद, एक समय के बाद भुगतान करना हो तो मुद्दती हुंडी। क्लियर है? इसमें हुंडी में हमें इतना ही समझने की ज़रूरत है कि हुंडी का क्या अर्थ है, ये कितने प्रकार की होती है और उनका क्या मतलब है। अब देखते हैं कि इस हुंडी का इस्तेमाल करने के अलावा देशी बैंकर्स और क्या-क्या काम करते थे उस उस समय पर। उस समय के देशी बैंकर्स हुंडियों के अलावा या हुंडियों के साथ-साथ ये सारे काम किया करते थे, जैसे कि ऋण देना, जमा स्वीकार करना, अगर किसी ने पैसे जमा कराने हैं तो उसके पैसे को अपने पास जमा रखना, हुंडियों का व्यापार करना, जैसे बताया कि हुंडियों का लेन देन, हुंडियाँ बनाकर भी बेचते थे, अगर किसी को लेनी है देनी है कुछ अमाउंट है, कैश ना ले जाकर लोग हुंडी में भी डील किया करते थे। जैसे आजकल हम चेक्स या ड्राफ्ट्स का इस्तेमाल किया करते हैं, उस समय कैश की जगह हुंडियों का इस्तेमाल किया जाता था। तो एक कमीशन एजेंट के रूप में काम करते थे, हुंडियों में व्यापार करते थे, जमा स्वीकार करते थे या फिर ऋण देने का काम करते थे। ज़्यादा इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है, प्रदान की जा रही है कि पुराने समय में, प्राचीन काल में जो पुराना भारत था वहाँ पर कैसे व्यापार होता था, वहाँ के बैंकर्स क्या थे, कैसे काम करते थे, इन सब चीज़ों की एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने के लिए चैप्टर वन में इन सब चीज़ों को इंक्लूड किया गया है। इसे वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। आगे चलते हैं। अगर हम उस समय के यातायात की बात करें, परिवहन की बात करें, तो दो मार्ग थे जो बहुत ज़्यादा चलन में थे उस दौरान, जल मार्ग और स्थल मार्ग या सड़क मार्ग। जल मार्ग का इस्तेमाल मोस्टली अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए किया जाता था, इंटरनेशनल बिजनेस, जब एक देश से दूसरे देश में सामान जाना होता था या समुद्र पार सामान भेजना है तो जल मार्ग का इस्तेमाल किया जाता था। और देशी व्यापार के लिए अपने देश की सीमाओं के अंदर ही जो हमें व्यवसाय करना था उसके लिए हम सड़क मार्ग या स्थल मार्ग का इस्तेमाल करते थे।
कालीकट और पुलिकट दो मुख्य जलमार्ग के बंदरगाह थे जो कि सबसे ज़्यादा बिजिएस्ट सेंटर्स में से एक माने जाते थे, जिसमें से कि कालीकट का नाम बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो अगर आपसे एक नंबर का क्वेश्चन आता है कि कोई पॉपुलर जलमार्ग का नाम बताना है उस दौरान का, तो आप कालीकट का नाम वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। आगे चलते हैं। देशी बैंकरों के अलावा और कौन-कौन से व्यापारिक समुदाय थे जो बहुत ज़्यादा मजबूत थे उस दौरान, इनको हम इन तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। तो आप हेडिंग डाल सकते हैं मजबूत व्यापारी समुदाय और क्या-क्या इसमें इंक्लूडेड है, जैसे कि इन्हें हम मर्चेंट कॉरपोरेशंस, सर्राफ या मनी लेंडर्स के नाम से हम इन्हें जानते हैं, और ब्रोकर्स। अब मर्चेंट कॉरपोरेशन में हम किस किस के नाम ले सकते हैं, ये कुछ मुख्य समूह हैं, कुछ मुख्य लोग हैं जो हमने वहाँ देशी बैंकर्स या व्यापारिक समूह में भी पढ़ा था। चेट्टी, क्यास, महाजन, खत्री, बोहरा, ये कुछ लोग हैं जिन्हें कि मर्चेंट कॉरपोरेशंस के नाम से जाना जाता है। और सर्राफ और मनी लेंडर्स कौन? सर्राफ कौन? जो सोने चांदी में डील करते हैं, सोने चांदी की खरीद फरोख्त करते हैं, खरीदना और बेचना। और मनी लेंडर्स कौन? जो कि पैसे का लेन देन करते हैं। तो ये भी उस समय के मजबूत व्यापारिक वर्गों में आते थे। और ब्रोकर, ब्रोकर को हम हिंदी में दलाल कहते हैं। तो ब्रोकर मतलब ऐसा कोई भी व्यक्ति जो कि कमीशन के बदले में हमारे लिए काम करे। तो तीन तरह के व्यापारिक समुदाय थे जो उस समय पॉपुलर थे। कौन-कौन से? मर्चेंट्स, इन्हें हम मर्चेंट्स भी कह सकते हैं या मर्चेंट कॉरपोरेशंस कह सकते हैं। दूसरे सर्राफ या मनी लेंडर्स, और तीसरे ब्रोकर। सर्राफ मतलब जो सोने चांदी का लेन देन करें और मनी लेंडर जो पैसे का लेन देन करें। अगर आप चांदनी चौक की तरफ जाएं तो वहाँ पर सर्राफा मार्केट के नाम से एक मार्केट पॉपुलर है, तो वहाँ पर सोने चांदी का व्यापार होता है, सोने चांदी का लेन देन किया जाता है। लेन देन का मतलब क्या है? ये जो सोने चांदी की दुकानें होती हैं ये बेचते भी हैं सामान और ख़रीदते भी हैं। तो तीन मजबूत व्यापारिक समुदाय जो हमें याद रखने हैं। आगे चलते हैं, वीडियो को पॉज करके यहाँ तक नोट कर लो पहले। अब हम बात करते हैं उस दौरान के कुछ मुख्य व्यापारिक केंद्रों के बारे में। उस समय क्या मुख्य व्यापारिक केंद्र थे, करीब 11-12 केंद्रों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, उनके नाम डिस्कस करेंगे और ब्रीफ इंट्रोडक्शन उनका लेंगे। सबसे पहला था पाटलिपुत्र, जिसे कि अब हम पटना के नाम से जानते हैं, और उस समय यहाँ पर नगीनों का निर्यात किया जाता था और यह व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र था। नगीने मतलब होते हैं बहुत ही महंगे जो जेम्स होते हैं, जूल्स होते हैं, जेम्स होते हैं, उन्हें नगीने कहा जाता है। फिर दूसरा नाम है पेशावर का, जो कि एक व्यापारी केंद्र था। यहाँ से घोड़ों का आयात किया जाता था, ऊन का निर्यात किया जाता था। फिर तीसरा नाम है तक्षशिला, जिसे कि उस समय पे बैंकों का शहर माना जाता था और यह विद्या का केंद्र भी था। आपने तक्षशिला विश्वविद्यालय का नाम सुना होगा। तक्षशिला एक बहुत इंपॉर्टेंट समय रहा, स्थान रहा उस समय के लिए। आज भी इस तक इसका नाम बहुत पॉपुलर है तक्षशिला के नाम से। हमारे पास कुछ यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, तो इसे विद्या का केंद्र भी माना जाता है, बैंकों का केंद्र भी माना जाता है और बहुत इंपॉर्टेंट है तक्षशिला का नाम याद रखना। बहुत ज़्यादा डिटेल में कुछ भी याद नहीं रखना है, जितना आपको बताया जा रहा है उतना मोर देन सफिशेंट है बेटा।
वीडियो को पॉज कर करके इतना नोट करते जाइए। चौथे व्यापारिक केंद्र के बारे में डिस्कस करते हैं। चौथी जगह जो बहुत इंपॉर्टेंट थी वो थी इंद्रप्रस्थ। इसे एक्चुअली एक जंक्शन भी माना जाता था, वाणिज्यिक केंद्र जंक्शन माना जाता था। क्यों? क्योंकि अलग अलग स्टेट से, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ, सब जगहों से लोग यहाँ पर इंद्रप्रस्थ में आके मिलते थे, व्यवसाय के लिए मिलते थे। फिर मथुरा एक मुख्य व्यापार का केंद्र था, वाराणसी एक मुख्य व्यापार का केंद्र था। यहाँ पर कपड़ा, रेशम, चंदन, इस तरह के उद्योगों का बड़ा विकास हुआ था। फिर मिथिला मिथिला एक ऐसी जगह थी जहाँ चीन और यूनान से बड़े बड़े व्यापारी व्यापार करने के लिए आते थे। फिर उज्जैन भी बहुत पॉपुलर है, यहाँ पर पत्थर और मलमल का व्यापार किया जाता था। सूरत जो था वो पश्चिमी क्षेत्र में कपड़े के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था और पश्चिमी क्षेत्र का व्यापार का एक बहुत बड़ा केंद्र माना जाता था। इनके आपको नाम याद रखने हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में याद नहीं रखना है कहाँ पर क्या होता था। कुछ चीज़ें हैं जिनका याद रखना है, जैसे पाटलिपुत्र, तक्षशिला, वाराणसी, इनके नाम आप याद रख सकते हैं। आगे वीडियो को पॉज करते जाइए, इसे नोट करते जाइए। उस समय की एक बहुत प्रचलित जगह थी कांची, जिसे कि अब हम कांजीवरम के नाम से भी जानते हैं। तो वहाँ से मोती, कांच और दुर्लभ पत्थरों का निर्यात किया जाता था चाइना को। फिर मदुरई में मदुरई में हम बहुत सारे व्यापार किया करते थे, स्पेशली निर्यात के लिए मदुरई पॉपुलर था। मोती, गहने, फैंसी कपड़े, इन सब चीज़ों का निर्यात यहाँ से किया। तो कांची से निर्यात किया जाता था, मदुरई से निर्यात किया जाता था। आई होप आपको आयात और निर्यात का मतलब पता पता है। आयात मतलब आना, निर्यात मतलब जाना। हमारे देश में अगर सामान आ रहा है तो आयात आया, निर्यात गया। फिर भरूच पश्चिमी भारत का महानतम वाणिज्यिक शहर माना जाता था। फिर कावेरीपट्टनम कावेरीपट्टनम में ये विदेशी व्यापारियों का मुख्यालय माना जाता था। ये ऐसी जगह थी जो कि बहुत ही वैज्ञानिक और बहुत ही सुविधाजनक शहर के नाम से इसको जानते थे। बहुत ही सारी सुविधाएँ थी और ये जहाज़ निर्माण के लिए भी कावेरीपट्टनम बहुत पॉपुलर था, मशहूर था। और लास्ट एक ताम्रलिप्ति के नाम से एक स्थान हुआ करता था जो कि बहुत बड़ा बंदरगाह था और ये व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र था। तो ये कुछ नाम हैं जो हमारी एनसीईआरटी की बुक में दे रखे हैं और हमें इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा ही पता होना चाहिए। नोट कर लो वीडियो को पॉज करके। फिर हम डिस्कस करते हैं कि उस दौरान प्रमुख आयात निर्यात किन चीज़ों में किया जाता था। तो नए पेज पर हेडिंग डाल सकते हैं, प्रमुख निर्यात आयात किन किन चीज़ों का किया जाता था। बहुत सारी चीज़ें कॉमन भी थी जो निर्यात और आयात में आ, दोनों जगह दिखाई दे रही थी, फिर भी हमने कुछ अलग पॉइंट्स लेने की कोशिश की है ताकि आपको याद रखने में ज़्यादा कठिनाई ना हो। तो उस समय ज़्यादा निर्यात, क्योंकि हमारे यहाँ मसालों का बहुत उत्पादन होता है तो मसाले का निर्यात होता था, तेल का निर्यात होता था, कपास, रेशम, गेहूँ, चीनी, नील, आपको आपको ध्यान होगा, आपने कोई ना कोई मूवीज़ भी देखी होंगी कि यहाँ पर लोगों से ज़बरदस्ती नील की खेती कराई जाती थी और फिर उसको निर्यात किया जाता था। अफ़ीम की खेती कराकर निर्यात करना, मवेशियों का निर्यात, और ये तो ज़िंदा मवेशी हैं, और अगर मवेशी मर गए हैं उन्हें मार डाला जाए तो उनकी खाल, उनके फर, उनके सींग, चमड़ा, इन सब चीज़ों का निर्यात, ये सब चीज़ें निर्यात में इस्तेमाल होती थी। निर्यात का मतलब भारत से बाहर जाना। अब बात करते हैं आयात में क्या क्या चीज़ों का इस्तेमाल होता था। घोड़े, पशु उत्पाद, ये सब मंगाते थे। उस समय लोग बहुत शौकीन थे ना वहाँ के राजा महाराजा, तो ये सब चीज़ें अपनी पसंद के लिए मंगाई जाती थी। घोड़े मंगाए गए, पशु उत्पाद, मणि, सोना, चांदी, मूँगा, पुखराज, कांच, तांबा, सीसा, टिन, सिल्क। सिल्क या रेशम का निर्यात भी होता था, रेशम का आयात भी होता था, अलग अलग कैटेगरीज का, अलग अलग क्वालिटीज़ का। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनके आप नाम याद रख सकते हैं। निर्यात के चार आइटम्स पूछी जा सकती हैं, आयात की दो आइटम्स पूछी जा सकती हैं, तो आपके काम आ सकता है ये। इसे नोट कर लो। फिर हम अपने history of business in India के बारे में हमारा जो लास्ट टॉपिक है उसे डिस्कस करेंगे। सो हेडिंग डाल लीजिए, विश्व अर्थव्यवस्था में भारत की स्थिति, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स में उस समय भारत की क्या सिचुएशन थी, क्या स्थिति थी। देखिए, सत्रहवीं शताब्दी तक विश्व अर्थव्यवस्था में भारत का बड़ा नाम था, बहुत ज़्यादा पॉपुलर था भारत, और उसे स्वर्ण भूमि या स्वर्ण द्वीप भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था भारत को? स्वर्ण भूमि या स्वर्ण द्वीप। स्वर्ण का मतलब समझते हैं, स्वर्ण मतलब सोने की भूमि, सोने का द्वीप। और इतनी समृद्धि के कारण ही जब लोगों ने देखा कि ओहो यहाँ पर तो बहुत कुछ है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इन सब चीज़ों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत की तरफ अट्रैक्ट किया। और खाली ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं, बहुत सारे विदेशी निवेशक यहाँ पर आए और व्यापार करने लगे। अब धीरे धीरे क्या हुआ यहाँ पर, ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी ने आकर पहले तो फ्रेंडली अप्रोच करी और उसके बाद में यहाँ पर चीज़ों पर, लोगों पर, जगहों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। और एक समय ऐसा आया जब ईस्ट इंडिया कंपनी का नियंत्रण इतना ज़्यादा बढ़ गया कि भारत एक ऐसा देश बन गया जो कि समृद्ध तो था, यानी कि देश तो समृद्ध था, लेकिन जो उसके निवासी थे वो क्या थे, गरीब थे। क्यों? क्योंकि लोगों को नहीं पनपने दे रही थी ये कंपनी। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के बदलते नियमों ने भारत का व्यापार का रुख ही बदल दिया। कैसे रुख बदल दिया? जिन चीज़ों का कभी भारत निर्यात किया करता था उन्हीं चीज़ों को भारत आयात करने लगा। अब हमें इस चीज़ में समझने की ज़रूरत है कि क्या चीज़ें हैं जिनका हमें आयात करने में फ़ायदा है, क्या चीज़ें हैं जिनका हमें निर्यात करने में फ़ायदा है। क्या हुआ था, पहले भारत तैयार माल को निर्यात करता था, पहले माल को बनाते थे फिर बेचते थे। लेकिन अब क्या होने लगा, अब भारत कच्चे माल का निर्यात करने लगा। कच्चे माल का निर्यात करने का मतलब क्या है, वो जो उसका माल है वो बाहर जा रहा था, वहाँ से महँगी चीज़ें बन के यहाँ पर भारत में आ रही थी, तो पैसा आ कम रहा था और जा ज़्यादा रहा था। तो भारत पहले तो तैयार माल का निर्यातक हुआ करता था, पर अब वो कच्चे माल का निर्यातक और तैयार माल का आयातक बन गया। तैयार माल मंगाने लगे बाहर से, जो कि देश के लिए अच्छा नहीं है।
भारत की इस पूरी हिस्ट्री को हम इस डायग्राम की मदद से समझ सकते हैं। शुरू में उसे स्वर्ण भूमि के नाम से जाना जाता था, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी और यूरोप आया और उन्होंने यूरोप के कुछ व्यापारी आए और उन्होंने यहाँ पर कंट्रोल करना शुरू किया, कंट्रोल किया, उनके सख्त नियम थे, उन्होंने भारत के पूरे व्यापारिक ढांचे को ही बदल दिया। भारत जो पहले तैयार माल बेचता था, अब वो कच्चा माल बेचने लगा और ऐसा करने से भारत की स्थिति कमज़ोर हो गई। और जैसा हमने कहा कि देश तो समृद्ध हो रहा था, वो बाद में देश भी समृद्ध नहीं रहा, लेकिन वो उस समय पर बीच में देश समृद्ध हो रहा था, पर वहाँ के लोग गरीब थे, क्योंकि ऐसे कठोर नियम और ऐसे गलत नियमों का प्रयोग किया जा रहा था जिससे कि लोगों को बेनिफिट नहीं पहुँच रहा था। तो ये हमारा हिस्ट्री ऑफ कॉमर्स जो है, व्यवसाय का जो इतिहास है, उससे रिलेटेड है ये हमारा फर्स्ट चैप्टर का पार्ट। अगली वीडियो में हम यहाँ से शुरू करेंगे कि व्यवसाय का क्या अर्थ है, क्या उसकी विशेषताएं हैं, व्यवसाय पेशा रोज़गार में क्या अंतर है, क्या उनका तुलनात्मक अध्ययन है। यहाँ तक हम इस वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में पढ़ने से या किसी और बुक में पढ़ने से समझ नहीं आता है तो प्रेफरेबली इसको देख के नोट्स बनाएं। इतने में ही जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप कोई क्वेश्चन आएगा तो हम उसको आसानी से कर पाएंगे। डिटेल्ड क्वेश्चन आएगा अगर हमारा तो भी हम उसको कर सकते हैं, लेकिन इस बार हमें डिटेल्ड क्वेश्चंस की ज़रूरत ही नहीं है। एमसीक्यू क्वेश्चन अगर आता है तो यहाँ तक में भी हम उसे आसानी से कर पाएंगे। Thank you, God bless you.